जय हिंद दोस्तों। दोस्तों बात करेंगे bpsc tre 3.0 नई शिक्षक भर्ती को लेकर के। दोस्तों bpsc tre 3.0 का आपका जो एग्जाम है वह 7 मार्च से स्टार्ट होने वाला है। लगभग दोस्तों इसमें आपका 20 दिनों का समय अभी बच गया है। और दोस्तों बहुत से अभ्यर्थियों के मन में ये कंफ्यूजन है कि क्या दोस्तों अंतिम 20 दिनों में हम नौकरी को पक्का कर सकते हैं। तो दोस्तों हाँ, आप अंतिम 20 दिनों के अंदर नौकरी को पक्का कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको एक सटीक रणनीति तैयार करना होगा। दोस्तों अगर आपकी रणनीति सटीक होगी तो आप अपने एग्जाम को आसानी से और इजीली से दोस्तों क्रैक कर सकते हैं अंतिम 20 दिनों के अंदर। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये बताएंगे कि इस अंतिम 20 दिनों के अंदर में आपको क्या यहाँ पे करना है और दोस्तों अंतिम 20 दिनों के अंदर में यहाँ पे क्या आपको कुछ नहीं करना है। हम कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको यहाँ पे बताएंगे कि इन इन टॉपिक को बस आप ध्यान दीजिए, आपका सिलेक्शन दोस्तों यहाँ पे 100% दोस्तों कंफर्म हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखने का प्रयास जरूर कीजिएगा। अगर दोस्तों इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ आप लोग बेल आइकन को प्रेस भी यहाँ पे जरूर कर दीजिएगा। तो आइए फ्रेंड्स अपने हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिना कुछ देरी के हुए हम अपने वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ हम बात करेंगे कि अंतिम 20 दिनों में आपको क्या यहाँ पे नहीं करना है, ठीक है। ऐसे अभ्यर्थी हैं जो अभी फिलहाल बाजारू प्रैक्टिस सेट के पीछे भाग रहे हैं, यानी कि जो प्रैक्टिस सेट आपके मार्केट में नए नए अवेलेबल हो रहे हैं उनके पीछे दोस्तों बहुत से व्यक्ति भाग रहे हैं, तरह तरह के दोस्तों प्रैक्टिस सेट को वहाँ पे आप लगा रहे हैं। तो दोस्तों ऐसे अभ्यर्थियों को परीक्षा के बाद यानी ऐसे अभ्यर्थियों को पेपर के बाद बहुत जोरदार झटका लगने वाला है, क्योंकि उनका सिलेक्शन यहाँ पे नहीं होने वाला है। क्योंकि दोस्तों बाजारू प्रैक्टिस सेट आपको लगाने से कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि वहाँ से एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाने वाले हैं, नहीं आपके वहाँ से कुछ आपको कंसेप्ट मालूम होने वाला है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, दोस्तों अगर आप मेरा सलाह मानिए तो दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या है, दोस्तों आपको 90% समय जो देना है वो अपने कंटेंट पे ध्यान देना है और दोस्तों 10% समय आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और आपके रिवीजन में लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों ये पॉइंट था कि आपको क्या नहीं करना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे हम इस बात कर लेते हैं कि अंतिम 20 दिनों में आपको क्या-क्या करना है, ठीक है। तो दोस्तों अंतिम 20 दिनों के अंदर जितना हो सके उतना आपको यहाँ फ्रेंड्स रिवीजन करना है, ठीक है। अगर आप जितना मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करेंगे वो आपका कंसेप्ट वहाँ पे आपको क्लियर होते हुए चला जाएगा, ठीक है। और दोस्तों अब अभी आपको कुछ भी नया पढ़ने की यहाँ पे जरूरत नहीं है, क्योंकि जो नया अभी पढ़ेंगे वो अपने एग्जाम टाइम में भूल जाएंगे। जो अब तक आप पढ़ चुके हैं वो उस टॉपिक को, जो टॉपिक से वो आप पढ़ चुके हैं उसको आप मल्टीपल टाइम्स दोस्तों रिवीजन कीजिए, जितना हो सके उतना आप रिवीजन कीजिए और उसको आप कंफर्म यानी कंठस्थ कर लीजिए। और एक समय क्या कीजिए थोड़ा सा, और दिन में एक प्रैक्टिस सेट ही लगाइए, मात्र मात्र एक प्रैक्टिस सेट को लगाइए, वो भी अच्छे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लेकर आप प्रैक्टिस सेट लगाइए, ठीक है। अगर आप चाहते हैं तो कुछ नया करने के लिए, नया पढ़ने के लिए तो थोड़ी सी आप नया भी कुछ पढ़ सकते हैं, लेकिन आप मल्टीपल रिवीजन पे फ्रेंड्स यहाँ पे आप फोकस कीजिए। मैं 100% गारंटी के साथ देता हूँ कि आपका सिलेक्शन कहीं नहीं जाने वाला है अगर इस स्ट्रेटजी से आप फॉलो करते हैं तो।
दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि हमें अब किन किन विषयों पर ज़्यादा आप यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। दोस्तों अब किन किन सब्जेक्ट पर हमें सबसे ज़्यादा यहाँ पे ध्यान देना है, तो पहला सब्जेक्ट होगा दोस्तों इंडियन नेशनल मूवमेंट, यानी भारत का स्वतंत्रता संग्राम। यहाँ से दोस्तों आपके पेपर टी आर ई 1 हो चाहे टी आर ई 2 हो, यहाँ से आपके लगभग 10 क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। केवल भारत के स्वतंत्रता संग्राम से आपके लगभग 10 क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, चाहे आप पी आर टी में या पी आर टी की तैयारी कर रहे हो, चाहे six to eight, nine to ten, eleven to twelve, आप किसी भी वर्ग की तैयारी कर रहे हो, यहाँ से आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। अब दोस्तों नेक्स्ट कौन सा तैयार करना है, तो आपको साइंस। दोस्तों साइंस की बात करें तो साइंस से आपका लगभग क्वेश्चन 25 से 30 क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, अगर ईवीएस को हम मैच कर लें तो यहाँ से 30 से 35 क्वेश्चन भी यहाँ से आपके बन जाते हैं साइंस के केवल सेक्शन से, ठीक है। तो ये दोस्तों आपको करना क्या है, तो अगर आप पीआरटी से की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एट टू टेन तक के एनसीईआरटी को यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है। एनसीईआरटी को पढ़ना है। अगर नाइन टू टेंथ की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, नाइन टू टेंथ या आप सिक्स टू एट की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इलेवन से ट्वेल्व तक के साइंस के क्वेश्चंस को बनाइए, क्योंकि वहीं से ही आपके साइंस के क्वेश्चंस को वहाँ पे फ्रेंड्स पूछे जाते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बिहार स्पेशल, और इसके बाद दोस्तों आपको बिहार स्पेशल से को भी तैयार करना है, क्योंकि बिहार स्पेशल से लगभग आपके 5 से लेकर 8 क्वेश्चंस आपके बिहार स्पेशल से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो इसको भी आपको यहाँ पे तैयार कर लेना है और अच्छे से सटीक तैयार यहाँ पे आपको दोस्तों करना है। नेक्स्ट पॉइंट आती है दोस्तों करंट अफेयर। आपको दोस्तों करंट अफेयर कहाँ से पढ़ना है, दोस्तों आपको करंट अफेयर आज से मतलब लगभग 3 से 4 महीने, लगभग तीन से चार महीने, तीन से चार महीने पीछे वाला जो करंट है, करंट अफेयर्स है, जितने पीछे वाले घटना घटी है या जो कुछ भी हुआ है पीछे वाला, मतलब 3 से 4 महीने पीछे वाला है आपको करंट अफेयर्स पढ़ना है, क्योंकि वहीं से दोस्तों बीपीएससी क्वेश्चंस को पूछता है, ठीक है। दोस्तों बात करते हैं मैथ्स और रीजनिंग। मैथ्स और रीजनिंग की दोस्तों बात करें तो बहुत से ऐसे अभ्यर्थी है दोस्तों मैथ्स उनको नहीं आता है, मैथ्स से उनको डर लगता है। तो आपको मैथ्स अगर बिल्कुल भी आपको नहीं आता है तो आपको मैथ्स को वहाँ पे क्या करना है, छोड़ देना है, क्योंकि मैथ्स आप 20 दिन में कुछ नहीं कर सकते। तो आपको फोकस कहाँ पे करना है दोस्तों, आपको फोकस करना है पॉइंटली एकदम रीजनिंग की तैयारी पे। जो रीजनिंग से आपको 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो अगर आप बना के चले आते हैं तो मैथ्स से कितना क्वेश्चन आपको लगभग 15 क्वेश्चन मैथ्स से भी पूछे जाते हैं। तो मैथ्स से तो मान के चलिए अगर 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो 5 क्वेश्चन तो आप ऑलमोस्ट तो बना ही पाएंगे। तो 5 क्वेश्चन अगर आप ऑलमोस्ट बना देंगे तो 10 क्वेश्चन में आप तुक्का मार दीजिएगा। अगर आप तुक्का मार दें तो कुछ तो उसमें सही हो जाएगा। तो इसकी उतनी टेंशन नहीं लेकिन रीजनिंग लोग आपको वहाँ पे करना है। अब दोस्तों बात आती है भूगोल की, जियोग्राफी। आपको जियोग्राफी से भी क्वेश्चन लगभग सात से आठ, लगभग आठ क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिए जाते हैं, 7 से 8 क्वेश्चन यहाँ पे आपको जियोग्राफी से भी पूछ लिया जाता है। तो इसको भी दोस्तों आपको यहाँ से करना है। लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान आपको देना है इंडियन नेशनल मूवमेंट पे और साइंस पे, ठीक है। और दोस्तों करंट अफेयर से भी आपका 10 क्वेश्चन पूछा जाता है। इन 3-4 सब्जेक्ट पे आप ध्यान दीजिए, मैथ्स रीजनिंग पे भी आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, आपका 100% सिलेक्शन हो जाएगा। आप इस कट ऑफ को जरूर दोस्तों पार कर जाइएगा, 90 प्लस स्कोर तो आप 100% कर लीजिएगा।
तो दोस्तों ये था कुछ आज का एक छोटा सा स्ट्रेटजी, 20 डेज का दोस्तों स्ट्रेटजी था। तो दोस्तों आपको कैसे पढ़ना है ये हम आपको बता दिए, और कौन-कौन से सब्जेक्ट पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है वो हमको आपको बता दिए, और क्या दोस्तों नहीं करना है वो हमें आपको भी बता दिए। दोस्तों आप बाजारू मार्केट में के जो पेपर्स है यानी जो प्रैक्टिस सेट है उस पर आप ध्यान मत दीजिए, वहाँ से कुछ भी होने वाला नहीं है। आप अपने स्ट्रेटजी के अनुसार बनाइए, 90% अपने सेल्फ स्टडीज पर फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, 100% आपकी सिलेक्शन निश्चित है। तो फ्रेंड्स ये था कुछ छोटा सा आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल में पहली बार विजिट करें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching this video. मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।